नमस्कार दोस्तों, आपका हार्दिक स्वागत है आपके अपने YouTube channel exam target academy पर। तो दोस्तों, current affairs की वीडियो आज हम आपके लिए लेके आए हैं। तो क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। टॉप हिंदी current affairs 29 अक्टूबर 2021 के जो भी आज के टॉप क्वेश्चन हैं उनको हम आपको लेके आए हैं। क्वेश्चन नंबर वन, अमेरिका ने बारहवीं सदी की नटराज की कांस्य प्रतिमा सहित निम्न में कितनी बहुमूल्य वस्तुएं भारत को लौटा दी हैं जिनकी कीमत लगभग 110 करोड़ रुपए है? ऑप्शन ए 178 वस्तुएं, ऑप्शन बी 248 वस्तुएं, ऑप्शन सी 341 वस्तुएं, ऑप्शन डी एक सौ अट्ठावन वस्तुएं। तो दोस्तों इसका सही जवाब है ऑप्शन बी यानी 248 वस्तुएं। अमेरिका ने 28 अक्टूबर को भारत को उसकी कई प्राचीन वस्तुएं लौटा दी हैं। ये सभी वो वस्तुएं हैं जिनको कई सालों पहले चोरी किया गया था। इसी कड़ी में कुल 248 वस्तुएं लौटा दी गई हैं जिनकी कीमत लगभग 110 करोड़ रुपए है। इन वस्तुओं में बारहवीं सदी की कांस्य नटराज मूर्ति भी शामिल है जिसकी चोरी साल 1960 में भारत के एक मंदिर से हुई थी। अमेरिका के विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन ने 28 अक्टूबर को अफगानिस्तान के लिए मानवीयता, मानवीय सहायता के तौर पर कितनी राशि देने की घोषणा की है? 144 मिलियन डॉलर, 244 मिलियन डॉलर या 44 मिलियन डॉलर या 84 मिलियन डॉलर। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन ए यानी 144 मिलियन डॉलर। अफगानिस्तान में तालिबान के शासन के अधीन गंभीर मानव समस्या का सामना कर रहे लोगों की मदद के लिए अमेरिका ने 14.4 करोड़ रुपए यानी 144 मिलियन डॉलर की मदद देगा। अमेरिका के विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन ने बताया है कि सहायता स्वतंत्र, अंतर्राष्ट्रीय और गैर सरकारी मानवीय संगठनों को सीधे प्रदान की जाएगी, जिनमें शरणार्थियों से जुड़ा संयुक्त राष्ट्र उच्चायुक्त यानी U N H R C, U N H C R, संयुक्त राष्ट्र बल कोष यूनिसेफ, अंतर्राष्ट्रीय अव्रजन संगठन आई ओ एम और विश्व स्वास्थ्य संगठन शामिल हैं। क्वेश्चन नंबर तीन, विश्व सोरायसिस दिवस यानी वर्ल्ड सोरायसिस डे प्रत्येक किस, प्रत्येक वर्ष किस तारीख को मनाया जाता है? 29 अक्टूबर को या 29 नवंबर को या 29 अक्टूबर को या 29 नवंबर को? ऑप्शन ए 19 अक्टूबर को है। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन सी यानी 29 अक्टूबर को वर्ल्ड सोरायसिस डे मनाया जाता है।
यह विश्व सोराइसिस दिवस प्रत्येक वर्ष उनतीस अक्टूबर को मनाया जाता है और इसका उद्देश्य इस बीमारी के बारे में लोगों के बीच जागरूकता बढ़ाना और उपचार तक पहुंच में सुधार करना है। दरअसल सोराइसिस एक तरह की स्किन बीमारी है। सोराइसिस में शरीर के जोड़ों में स्किन में लाल रंग की एक मोटी परत जम जाती है जो कि सफ़ेद रंग की दिखाई देती है और वो खुदरे रूप में उभर आती है। क्वेश्चन नंबर चार, फेसबुक ने हाल ही में कंपनी के सीईओ मार्क जकरबर्ग ने कंपनी का नाम बदलने का बदलकर क्या कर दिया है? Option A Meta, option B Eta, option C Gab या ऑप्शन सी फेस। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन ए यानी मेटा नाम चेंज कर दिया है। सोशल मीडिया कंपनी फेसबुक ने अपना नाम बदल लिया है। फेसबुक ने अपना कॉरपोरेट नाम बदलकर अब मेटा कर लिया है। फेसबुक के मुख्य कार्यकारी अधिकारी सीईओ मार्क जकरबर्ग ने कहा है कि भविष्य के लिए डिजिटल रूप में हो रहे बदलाव को शामिल करने का प्रयास के तहत उनकी कंपनी को अब नए नाम मेटा के तौर पर जाना जाएगा। मार्क जकरबर्ग लंबे समय से अपने सोशल मीडिया कंपनी की दोबारा ब्रांडिंग करना चाहते हैं। वे इसे एकदम अलग पहचान देना चाहते हैं, एक ऐसी जहां फेसबुक को केवल एक सोशली सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के तौर पर जान ना देखा जाए। अब उसी दशा में आगे बढ़ते हुए फेसबुक का नाम बदल कर मेटा किया गया है। क्वेश्चन नंबर पाँच, भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई के गवर्नर शशिकांत शक्तिकांत दास का कार्यकाल कितने वर्ष के लिए बढ़ा दिया गया है? ऑप्शन ए दो वर्ष, ऑप्शन बी तीन चार वर्ष, ऑप्शन सी तीन वर्ष, ऑप्शन डी वन एक वर्ष। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन सी तीन वर्ष के लिए बढ़ा दिया गया है। केंद्र सरकार ने भारतीय रिजर्व आरबीआई के गवर्नर शक्तिदास शक्तिकांत दास का कार्यकाल तीन साल के लिए बढ़ाने का फैसला किया है। अब शक्तिकांत दास दिसंबर 2024 तक आरबीआई गवर्नर बने रहेंगे। शक्तिकांत दास का कार्य कार्यकाल 10 दिसंबर 2021 को खत्म हो रहा था। शक्तिदास शक्तिकांत दास और उर्जित पटेल के इस्तीफे के बाद आरबीआई गवर्नर बने थे। शक्तिकांत दास ने विश्व बैंक, एशियाई विकास bank, ADB, new development bank NDB और Asian infrastructure investment bank AIIB में भारत के वैकल्पिक गवर्नर के रूप में भी काम किया है। क्वेश्चन नंबर छः, पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन लिमिटेड का नया निदेशक परियोजना निम्न में से किसे नियुक्त किया गया है? राहुल सचदेवा, अनिल कुमार सिंह या प्रकाश कुमार अग्निहोत्री या राजीव रंजन झा? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन डी राजीव रंजन झा इसका सही जवाब है। सार्वजनिक क्षेत्र की पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन पीएफसी ने कहा है कि राजीव रंजन झा के निदेशन निदेशक परियोजना का कार्यभार संभाल लिया है। कंपनी ने एक बयान में बताया है कि राजीव रंजन झा इससे पहले पीएफसी में परियोजना विभाग के कार्यकारी निदेशक के रूप में कार्य कर रहे थे। उनके पास अच्छे ऊर्जा ऋण पोर्टफोलियो संभालने तथा परियोजना मूल्यांकन यानी विशेषकर स्वतंत्र निजी बिजली परियोजनाओं के लिए के क्षेत्र में व्यापक अनुभव उनको है।
क्वेश्चन नंबर सात, हाल ही में भारतीय वैज्ञानिकों ने कार्बन डाइऑक्साइड यानी सी ओ टू को किस गैस में परिवर्तित करने के लिए एक प्रकाश रासायनिक विधि यानी प्रकाश उत्प्रेरक फोटोकैटलिस्ट विकसित किया है? Option A methane, option B ethane, option C helium या ऑप्शन डी हाइड्रोजन। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन ए यानी मीथेन। हाल ही में भारतीय वैज्ञानिकों ने कार्बन डाइऑक्साइड सी ओ टू को मीथेन में परिवर्तित करने के लिए एक प्रकाश रासायनिक विधि प्रकाश उत्प्रेरक विकसित किया है। यह प्रकाश रासायनिक विधि प्रकाश के रूप में ऊर्जा के अवशोषण द्वारा शुरू की जाने वाली एक रासायनिक अभिक्रिया है। वैज्ञानिकों ने एक कार्बनिक पॉलीमर को इस तरह से डिजाइन किया है जो दृष्टिगोचर प्रकाश को अवशोषित करने और कार्बन डाइऑक्साइड न्यून न्यूनीकरण प्रतिक्रिया को उत्प्रेरित करने में भी सक्षम होगा। और क्वेश्चन नंबर आठ और इस वीडियो का अंतिम क्वेश्चन दोस्तों, आपसे उम्मीद करता हूं कि वीडियो अच्छी लगी होगी और वीडियो अच्छी लगी होगी तो आप लाइक करें और चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में ज़रूर सेंड करें। हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने किस राज्य में मूसलाधार बारिश के बीच मुल्ला पेरियार बांध में बनाए जा सकने वाले अधिकतम जल स्तर पर पर्यवेक्षी समिति को तत्काल और दृढ़ निर्णय लेने का निर्देश दिया है? Option A Tamil Nadu, option B Assam, option C Kerala, option D Karnataka. तो इसका सही जवाब है ऑप्शन सी केरल। हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने केरल में मूसलाधार बारिश के बीच पुल मुल्ला पेरियार बांध में बनाए जा सकने वाले अधिकतम जल स्तर पर पर्यवेक्षी समिति को तत्काल और दृढ़ निश्चय लेने का निर्देश दिया है। जल शक्ति मंत्रालय ने केरल और तमिलनाडु के बीच मुल्ला पेरियार बांध के मुद्दे को निपटाने के लिए तीन दिवसीय पर्यवेक्षी समिति का गठन किया है। मुल्ला पेरियार बांध कांग्रेस सॉरी केरल के इडुक्की जिले में मुल्लार और पेरियार नदियों के संगम पर स्थित है। यह जलाशय पेरियार टाइगर रिजर्व के भीतर है। तो गुड बाय दोस्तों, मिलते हैं हम फिर अगली वीडियो में। नमस्कार, गुड बाय, टेक केयर।